बूर्णिंग इस्टूडेंस आज अपन इस चैप्टर का लाज्ट टॉपिक पढ़ें कि कल अपने थोड़ा सा पिसी कल्चर का पढ़ा था और उसमें आपने टाइप्स पढ़ लिए थे कौन-कौन से किस-किस तरीके के होते हैं तो वहां पे दो आपको डिवाइड समें यह कि राजिस्थान में जो है इसकी क्या कि के राजिस्थान में कहां कहां कैसे इस का development तो यह सारी चीजें कम characterized तो अपने सब्सक्राइब किकल उंदाया में प्रा deja jednak क्यों यहां पर खाते लोगव बग जता है इसलिए उसका इसलिए राजिस्थान में हम्हेंग कम हैं लेकिन भी धीरे धीरे इसका सीवाः तो और सबसे बड़ी बात वो तो प्रडेक्शन के साथ क्या है कि यह जो वाटर उसको भी प्लॉर करती है तो यह मतलब चाहें वैसे अपर नहीं देखें लेकिन अगर हम एन्वार्मेंट के साफ से देखें तो यह भी एक इसका बहुत बड़ा एड्वांटेज है कि अगर हम अगर आप जैसे घर बगरे में आपने देखा होगा कि एकवेरियुम वाँपे होता है और उसका मेर्ड ऑब्जेक्ट क्या होता है उसको सुन्धर था के लिए क्योंकि फिश जो है बहुत सुन्धर होती है अलग-अलग तरीके की होती है और अगर आप लोगों के ने देख तो इस तरीके से जो है मुसको यूज करते हैं दूसरा अगर हम वैसे देखें गुड ओमन के साफ से सुब के साफ से तो मचली को सुबह सुबह देखना भी सुब माना जाता है तो वह बी एक रीजन है हलाकि हम साइंस इस चीज को नहीं मानते लेकिन मान भी लें तो क्या बु है तो उनको मानने में कोई बुराई भी नहीं है तो अब आप यह देख लिए कि अगर आप गर पर एक्वारियम रख रहे हैं तो उसमें आप एक तरीके का जो है इवलिशन में भी भाग ले रहें क्योंकि आप उस अलग अलग वराइटी को जो है आप डेवलेप कर रहे है आप उसको प्रटेक्ट कर रहे हैं आप उसका कंजेर Inön कर रहे हैं तो ये भी एक तरह का है एक किसमें क्यों और में या यूवूलिशन में प enc Atlas अब यहां पहने देखो जो राजिस्थान हैं ऊस राजिस्थान में बहुत सारे शारी वेराइटीज हैं और अब अबही अग यह भी एक बहुत अच्छा जो है आगे जाके इसका फ्यूचर है तो वहां पर इस चीज को फिशरी के साथ साथ में जो दूसरे हैं उसको हम बोलते हैं कमपोजिट तो यहां पर फिश के साथ में और भी जो एक्वेटिक अनिमल्स है उन अनिमल्स को भी हम डेवलेप कर सकते ह और उसका भी फ्यूचर बहुत अच्छा है जिसमें पर्ल्स बनाए जा रहे हैं और अगर थोड़ा सा है तो हमारे ही किरन स्कूल का एक प्रिवेस स्टूडेंट है सिता राम मेना जिन्होंने हिंगोनिया में यह बहुत अच्छा प्रडेक्शन का रखा है और इसमें बात देखो जब यह चीज़ें बढ़ी तो आज कल जैसे आपको स्कूल लेविल पर छोटा पड़ाया जा रहा है लेकिन जब आप कॉलेज में जाओगे तो चीज़ को और बढ़ाया जागा तो इस तरीके से इस फिसरीज को यह इसके जो प्रोग्राम है उस प्रोग्राम को हमा आगे जाके क्या करेंगे तो यह चीज़ें इसी लिए दे जाती है ताकि आपको लगे कि हम यह चीज तो बहुत अच्छी है अब इसका इडवांटेस भी दे रहे हैं इसकी सारी प्रोजेक्ट भी अपने को बता रहें तो हो सकता है कि कोई बच्चा अभी से अट्रक्ट हो सब्सक्राइब अब इसे लिए जो है इसारी चीज़ें आप इसमें देखो कि अपने जितनी भी जैसे अभी मैं आप को जी फोटो फोटो वगरे बेज रहे हूं यह फोटो कहां सी मुझे मिलरी है यह फोटो मुझे इंटरनेट से मिल रहे तो इंटरनेट पर भी इस आपने नेट पर देखोगे तो आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी और सारी चीजह मिलेगी इवन आपको इतने अच्छे-चे वीडियो मिलेंगे ताकि आपको पता लग जाएगा कि अब जैसे मालेजें कि आपके पानी इतना नहीं है और आप सोचते हो कि यह अपन कल्टि टि जहीं स chut members को सब्सकर करते हैं ये जो आपको पानी की कम्मी है लेकिन फिरनी सीजन में इतना वाटर जो है इतना श्टोरart कर आप दो में कि में यह प्रॉब्लम नहीं आएगी जैसे आज गाउं लोगबग आ रहे हैं nnnd पानी नहीं है न सकते वहीं पर उसके घूह में इसे प्रोसेश कि हम पानी को भी नेगलेक्ट कर सकते हैं तो तो वहां पर बारिज के टाइम में इतना पानी स्टोर कर लिया जाता है कि वह साल पर उसका यूज कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं यह काम कर सकते तो इस तरीके से वाटर कंजर्वेशन करके इस जो प्रॉब्लम में इस प्रॉब्लम को भी सॉल्ट कर सकते तो पानी की समस्या भी जो है वो कम हो जाएगी फिर उसके बाद में हमारे राजिस्तान में फिस्की यह मान के चलिए कि 60 वेराइटीज तो इतनी सारी वेराइटीज का हम सकते हैं उसके बाद में अगर हम देखें तो हमारे राजिस्तान में इस समय जो प्रिश्री यह कम से कम जो एक्वेटिक रीजन जो जल छेत्र हैं वो कितने 15,838 और अगर आप उनसे छोटे-छोटे जैसे यह तो मैंने थोड़ा आपको बड़ा वह बता दिया लेकिन अगर हम स्मॉल स्केल पर देखें तो लगबग इसके लिए एरिया कितना है 4,23,765 हैक्टियर इतने जो एरिया है इस एरिया में राजिस्तान में इस पर बहुत अच्छा काम चल रहा है फिर उसके बाद में देखो कु 28,200 टन इतना था और दीरे दीरे यह मान के चलो कि हर साल यह तो 10-11 कर में बता रही हूं इससे में अपना चल रहा है 20 यानि 10 साल तो अगर आप इस प्रडेक्शन को कम से कम 12-13 परसेंट से बढ़ाते चले तो यह बहुत जादा परसेंटेज यहां पर बढ़ जाएगा अब यहां पर देखो उसके बाद में इसको कि यह बुक में डाटा दिये वे डाटा बहुत पुराने हैं तो यहां पर जो आप यह मान के चलो कि इन सब में आप 10-15 परसेंटेज को बढ़ा सकते हो इसली कहीं कोई दिकत नहीं फिर उसके बाद में अगर हम अपने एरिये मे साइज़ी देखें तो लगबग Haban 176 तो हमारे पास Kilogram पर हेक्टियर तो बहुत बड़े-बड़े पॉंड हैं और उसके बाद में अगर हम मीडियम साइज के देके तो हमारे पास में 1,320 फाइफ। पर हेक्टियर जो है वो मीडियम है और अगर हम छोटे के बात करें तो 1675 kg जो है वो हमारे पास में छोटे और इसके अलावा हमारे पास में बहुत छोटे-छोटे जो आप जिसको आप कर सकते हो पर्सनल पॉंट्स भी है और उनकी क्या है के 2,550 kg पर हेक्टियर तो यह हमारा जो है एवरेज प्रडेक्शन जिसमें की हम इसीली जो है फिसको कल्चर कर सकते हैं फिर यहां पर इंपर्टेंट ए यह कॉशन आया भी है कि वह इस पाईलेट प्रोजेक्ड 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 गया तो जो फिस्ट फड़ यर प्लान में बना गया और उसका नाम रखा गया पाइलेट अब इस पाइलेट प्रयोक्ट में में हमारे राजिस्थान में यह पाइलेट प्रॉजक्त स्टार्ट किया गया था बीयलवाडा से और यह हो दा 1976 में था ओन्रॉस Ama कर लिना क्योंकि प्रजेक्ट का कोशन पहले भी पूचा गया है और धीरे धीरे यह मान के चलिए 96-97 तक यह बीलवाडा के साथ 15 डिस्टिक्स में और भी स्टार्ट किया गया और जो रिसेंट डाटा है वह भी मैं आपको दे रही हूं तो यह तो कुछ पुराने हैं बाकि र साथ साथ को भेज रहे हूं फिर उसके बाद में देखो यह जब काम बहुत अच्छा होने लगा तो एक आपने नाम सुनाओगा सब्सीडी सब्सीडी क्या होता है कि जब गौर्ण्मेंट क्योंकि आप जैसे मालीजिए आप मैं किसी को कहूं कि भी तुम करो तो पैसे ही न नहीं है और वो सब्सीडी इसलिए जाती है ताकि अगरा राजिस्थान की बढ़ेगी तो पूरे इंडिया की बढ़ेगी तो यहां पर इन चीजों को रखते वे गौर्ण्मेंट कुछ ऐसे प्लान करती है ऐसे प्रोजे करती है जिससे की दीरे दीरे जो है एकनोमिक वैल् उसके पैसा भी इस ली ले सकते हो और फिर उसके बाद में देखो यह प्रडेक्शन के लिए अगर आपका कोई प्रोग्राम चल रहा है उसमें ज्यादा अच्छा ने जैसे माली जी कि आपके आप करते हो कि हमारा प्रोग्राम तो चल रहा है लेकिन उसमें और भी फैसिलिटी चाहिए और भी उसको में बढ़ाना है तो उसके लिए भी जो है गौर्णमेंट बहुत सारी जो है पैसे या सबसेडी देती हैं अब उसके बाद में यह तो थोड़ा सा इसका अपने कंए निया कि राजिस्थान का और शीग फिर यहां पर देखो कि जैसे अपने खेट होते तो हम प्रांट वगडरे उसके लिए खेट बोलते हैं लेकिन अगर हम फिशरी के देखें तो उसको हम बोलते हैं बीज खेट या इंगलीज में बोलते हैं तो अब यह जो है जैसे अपना खाद निगम है वह वाला तो उसी तरीके से जो अंडे हैं आपने बीज को प्रटक्ट किया जाता है और तो इन बीजों को या जो मचली के अंडे हैं या उससे जो बाहर निकले वें तो उनको इजीली ले जाके और चीज को भी ग्रोव कर सकता है जासे हमें कोई प्लांट उगाना है तो हमें क्या चीजिए तो उसी तरीके से अब हमने बना लिए तो उस पॉंड के लिए मचली कोद आएगी हम क्या करेंगे उसके अंडे लाएंगे तो यह काम भी जो है गौर्णमेंट करती और उन्हें ऐसी जगे को में क्या बते हैं और अब देखो कुछ एक्जामपल भी दिये हैं उद्यपूर में है पिसी कल्चर के लिए कॉलेज है पिसी और हनुमानगण में चोहान मचली है चरी उसके बाद में जैसमंद में है Tech को, सब्सक्रामों भी वाड़ा में गावर्डी है फिर इसके बाद में कोटब में पर table है फिर परें उसके पाल में Jewish स्पंद्र हमें बक्तों कम स मुिंदी है तो यह जो है इस तरीके की चीज़े और सब्सक्राइब बंक्तों यानि कि यह हमेशा रहती है और कुछ हमारे पास में है जो एकोर्डिंग टू सीजन होती है तो अर्द कार्यात्मक या सीमी फंक्शनल है चरी बोलते हैं अब देखो इसके बाद में अपनी लास्ट बच रही है कि इसका मत्यस्यपालन का महत्य क्या है क्या तो आलांकि अपने यंकम घरिकर कि बमन इने की अपने इसलिए कि उसक्ति हैं कि यह जंव कि फूडं के सोट को सबस्क्राय औरन इसे प्रोटीमिं या ओल्लोग वह उसके मैं की छ fare बिरूडिंगます तो फॉर जो है प्रोटेक्शन इनको यहां पर यूज किया जाता है फिर है मचली का तेल जो है और उसको मसाज में जो है मालिस के तेल में यूज किया जाता है बाकि आजकल जो है कुछ ओईल के इनके कॉर्ट लिवर ओईल जो है इनके कैपसूल भी आते हैं तो वह वीकनेस के लिए यूज किया जाते हैं फिर यहां पर देखो फिर है मत्तस्री चून जो फिस है उसका पाउडर है और यह पाउडर भी ऐजटोनिक दिया जाता है प्लस एनिमल्स में के फूड में भी आजकल जो है फिस का पाउडर जो है यूज करते हैं क्योंकि उसमें प्रोटीन ज्यादा है तो हमारे साथ साथ जो हमारे एनिमल्स हैं अब जैसे डॉग वगर रहे हैं तो आप देखो उनके लिए अलग से जो है कुछ जैली वगर आती तो उ अचलियां मर जाती है या किसी वज़े से जो है डिस्ट्रोई तो उनका पाउड उनको सुखा के पाउडर बनाया जाता है और उस पाउडर को यूज हम फर्टिलाइजर तो क्योंकि हमारी जैसे बाडी में सारे एलिमेंट सारे कंपाउंड सारे जो न्यूट्रेंस हैं तो वो डायरेक्ट जो है सॉइल में या प्लांट तक पहुंचते हैं फिर उसके बाद में सौंदर यह मूल यानि एस्थेटिक वैल्यू अभी मैंने आपको पहले बताया कि जो एक्वेरियम वगर है मुझ को लेते हैं तो यह जो है एक तो सुन्दर लगती है दूसरा जो है अ सबसे इंपॉर्टेंट आप यह देखो मच्छरों के नियंतरन में यानि कि जैसे मलेरिया का जो आपको पता है कि लार्वा वगर होता है एनोफलीज का वो क्या होता है पानी होता है और इसके लिए जो है आजकल आलाबों में डुलाज सब्सक्क्राइब को डाला जाता है तो यह कुछ फिस हैं जिनको हम एनोफली जो भी मच्चर है उस मच्चर के लार्वा इनको पसंद तो इसलिए उनको खाने के लिए डाला जाता है और हमारे दोनों काम हो जाते हैं फूर्ड हो जाता है और हमारे पास में जो यह हांफुल इंसेक्ट उनका प्रेडक्शन का रोजाता है फिर हमारे पास में वैग्यानिक मूल यह साइंटिफिक वेल्यू अब यह देखो कि आपको पता है कि फ्रॉग फेस यह जो हैं इनको हम लैब में बहुत यूज करते हैं क लाकि हमें पता लग सके कि किस तरह की कौन-कौन सी विरेशन यहां पर है फिर उसके बाद में रोजगार एंप्लॉइमेंट अभी में आपको स्टार्टिंग में बता है कि आज इतनी अच्छी चीज़ें आपने पड़ी है तो क्या पता आपको ही मन हो जाए कि ठीक है भई तो क्यों नहीं वहाँ पे जो हैं आर्टीविशल यह पॉंड बनाके यह प्रोग्राम को कर सके तो इसमें हमें प्रोडेक्शन मिलेगा पैसा मिलेगा एकनोमिक मिलेगी और गौर्नमेंट इसको बहुत जादा जो है हेल्प करती है इसमें तो यह जो है हम इसको as a employment या मिलेगी तो यह एक आये का श्रोथ भी हो सकता है और जो लास्ट है ठीक है इसमें अलागे आप पड़ चुकियों कि प्रेडिक्शन और फिस क्या करलाता है ब्लू रेवलिशन नीली क्रांती तो इसको जो है यह भी आपको ध्यान रखना है आपने अग्रिकल्चर में बहु प्रेडिक्शन वढगरे में तो मचली का जो प्रेड़क्शन है वो प्रेडक्शन क्या प्रेडिक्शन की प्लू प्रेडिक्शन यह नीली क्रांती ब्लू अनों है आज और ऑफ है नेपकर राटi को कंप्लेट करें थैंक यू